हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं अर्पित आपके अपने YouTube channel IAS PCS academy में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हमारी जो CTET की श्रृंखला चल रही है उसी क्रम में हम अपनी एक नई क्लास फिर से लेकर आए हैं जो कि एक मॉक टेस्ट है। आइए तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, आपकी कक्षा का एक छात्र राजू एक सृजनशील छात्र है तो उसकी बुद्धि लब्धि का स्वरूप होगा। मतलब आपकी कक्षा में एक छात्र है राजू, वो एक सृजनशील है तो उसकी बुद्धि लब्धि का लेवल क्या होगा, कहने का तात्पर्य है औसत से कम, औसत, औसत से अधिक या कहीं कह नहीं सकते। तो सृजनशील है तो औसतन तो होगा नहीं, ना औसत से कम होगा, औसत से ना कम होगा ना औसतन होगा, तो क्या होगा, औसत से अधिक होगा, तभी तो वो सृजनशील कहलाएगा। तो हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा। पूर्व माध्यमिक बच्चों के लिए निम्न में से कौन सी क्रिया एक कार्यात्मक क्रिया का स्वरूप है? क्रियात्मक क्रिया का स्वरूप है तो कौन सा है? देखिए, क्रिया अपने साथ की आयु बच्चों में घुल मिल जाना, मिट्टी के खेल खिलौनों को दो भागों में तोड़कर उसे दोबारा बन जोड़ना, दस तक के पहाड़ों की मुंह जबानी याद करना। देखिए याद करने कह रहा है, चूंकि पहाड़े हमको याद करने हैं, लेकिन देखिए अभी माध्यमिक कक्षा की किताबों का अध्ययन कर लेना। देखिए पूर्व माध्यमिक बच्चों के लिए निम्न में से कौन सी क्रिया एक कार्यात्मक, तो खिलौनों खिलौना आते हैं मतलब उनको तोड़ दे बच्चे और फिर उनको बनाए तो उनकी ये क्या होगा, उनका मानसिक विकास होगा, सृजनशीलता पैदा होगी, ठीक है ना। तो हमारा ऑप्शन क्या कह रहा है, कार्यात्मक क्रिया का स्वरूप है, तो कौन सा जाएगा, ऑप्शन बी। निम्न में से किसने बच्चों की अंतः क्रियाओं को उनके विकास के विकास का मूल आधार माना है? अंतः क्रियाओं को उनके मूल विकास का आधार माना है, तो किसने माना? लेव वाइगोत्स्की ने। नेक्स्ट, आप अपनी कक्षा के बालकों में समाजीकरण की प्रक्रिया को तेज करना चाहते हैं, तो आप निम्न में से क्या कदम उठाएँगे? बालकों को स्कूल की परंपराओं से परिचित कराएँगे, बालकों में सामाजिक आदर्श स्थापित कराएँगे, बालकों को समाज में प्रचलित मान्यताओं के विषय में बताएँगे, या ये सभी। तो ये सभी, तो भाई सामाजिक विकास करना ना बच्चे में, तो सारी स्कूल से परिचित कराएँगे, सामाजिक आदर्श बताएँगे, और समाज में जो मान्यताएँ चल रही हैं तो, तो हम सब वो जानकारी देंगे। इससे बच्चे में मानसिक, मानसिक विकास में क्या होगा कि सामाजिक विकास हो जाएगा। आप कक्षा, आपकी कक्षा की एक छात्रा रजनी लंबाई पिछले वर्ष की तुलना में छः इंच बढ़ गई है, इसके इस परिवर्तन को आप क्या कहेंगे? इसके इस परिवर्तन को आप क्या कहेंगे? रजनी का विकास तेजी से हो रहा है, रजनी में वृद्धि तेजी से हो रही है, रजनी ज़्यादा काम करने लगी है, रजनी पढ़ाई में कमज़ोर होती जा रही। उसकी लंबाई बढ़ रही है ना, तो समझो उसकी वृद्धि हो रही है। क्या? शारीरिक वृद्धि हो रही है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। किसी बच्चे के विकास की प्रक्रिया आरंभ हो जाना हो जाती है कब? मतलब कौन से वर्ष में बच्चे की विकास की प्रक्रिया आरंभ हो जाती है? तो देखते हैं, दो वर्ष की आयु, पाँच वर्ष, सात वर्ष की आयु के बाद माँ के गर्भ से बच्चे का विकास माँ के गर्भ से ही प्रारंभ हो जाता है, तो हमारा ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट, विकास की सबसे जटिल अवस्था है, तो विशाल विकास की सबसे जटिल अवस्था कौन सी है? किशोरावस्था, क्योंकि एक तूफान, स्टेनली हॉल ने कहा भी है किशोरावस्था तूफान की अवस्था, मतलब इसमें उतार चढ़ाव आते हैं, बच्चा अपने आप से सामंजस्य करने में थोड़ी दिक्कत पैदा करता है। एक विद्यार्थी के असामाजिक व्यवहार को सुधारने के लिए कौन सा कार्य नहीं करना चाहिए? दूसरे विद्यार्थी से कहना कि उसके साथ ना रहें, विद्यार्थियों की समस्या पर विचार करना, उसको परामर्शदाता के पास भेजना, उसके परिवार के सदस्यों से बात करना। देखो ये तो करना चाहिए, ये भी करना चाहिए। विद्यार्थियों की समस्या पर विचार करना ये भी करना चाहिए। हमें क्या नहीं करना, तो उसके साथ ना रहे तो गलत बात होगी ना। हमें उसका असामाजिक व्यवहार को सुधारना है। हम आ क्या कर रहा है, असामाजिक व्यवहार को सुधारने के लिए कौन सा कार्य कर नहीं करना चाहिए? तो हमें यही नहीं करना चाहिए कि ये सारे करने चाहिए। हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा। दूसरे विद्यार्थी से कहना कि उसके साथ ना रहें, क्यों ना रहें भाई, उससे तो और गलत प्रभाव पड़ेगा उसके ऊपर।
जब कोई बच्चा अपनी समस्याओं का समाधान स्वयं करने लगता है तो उसमें निम्न में से क्या गुण विकसित हो जाता है? उसमें प्रतिशोध का, क्रोध का, समस्या का। वो अपने समस्याओं का समाधान स्वयं करने लग रहा है, मतलब उसमें एक वैज्ञानिक अन्वेषक का गुण विकसित हो जाता है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा बच्चे की सामाजिक, बच्चे की सामाजिक मनोवैज्ञानिक अवस्था के साथ संबंध नहीं है, संबद्ध नहीं है। देखते हैं भाई, संवेगात्मक अनुमोदन अथवा सराहना की आवश्यकता, संवेगात्मक सुरक्षा की आवश्यकता, व्यक्तिगत भेद का ज्ञान या अनुशासनहीनता। तो क्या हो जाएगा? अनुशासनहीनता। जब अधिगम करने वाले में स्वयं ही अधिगम कार्य पर अधिकार प्राप्त करते हुए तनाव उत्पन्न होता है, अधिगम कार्य पर अधिकार प्राप्त करो तनाव उत्पन्न होता है, तो यह स्थिति क्या कहलाती है? यह स्थिति क्या कहलाती है? देखते हैं, मध्य अभिप्रेरणा, मध्य अभिप्रेरणा, आंतरिक अभिप्रेरणा, बाह्य अभिप्रेरणा या इनमें से कोई नहीं। तनाव उत्पन्न होता है, क्या कह रहा है? जब अधिगम करने वाले में स्वयं ही अधिगम कार्य पर अधिकार प्राप्त करते हुए तनाव उत्पन्न होता है तो ये उसकी आंतरिक प्रेरणा है। आंतरिक प्रेरणा क्योंकि अपने आप हो रहा है ना, उसके खुद से है आंतरिक प्रेरणा। निम्न में से किस शिक्षा मनोवैज्ञानिक ने अभिप्रेरणा एवं अधिगम के बीच संबंध स्थापित करते हुए यह कहा कि अभिप्रेरणा से उत्पन्न क्रियाशीलता ही सीखने के लिए उत्तरदायी होती है? तो बात किसने कही है? तो हमारे स्किनर साहब ने। किसने? स्किनर साहब ने। सृजनात्मकता एक गुण है जिससे किसी नवीन तथा इच्छित वस्तु का निर्माण होता है। यह बात किसने कहा है? यह कथन किसने कहा है? तो यह कहा डंडे डांडेकर साहब ने। किसने? डांडेकर साहब ने। क्या सृजनात्मकता एक गुण है जिससे किसी नवीन तथा इच्छित वस्तु का निर्माण होता है? किसने? डांडेकर ने। एक आदर्श शिक्षक में निम्न में से क्या गुण निहित होने चाहिए?
एक आदर्श, मान लीजिए आप कक्षा में एक आदर्श शिक्षक का परिचय क्या, क्या, किस प्रकार होगा? कक्षा में जाति सूचक टिप्पणी ना करना। देखिए पहला ही ऑप्शन बिल्कुल बेस्ट हो गया। देखिए क्या कह रहा है, हाँ, अगर आप कक्षा में किसी को जाति विशेष के तौर पर देख नजरिए से देखते तो एक आदर्श शिक्षक का गुण बिल्कुल कतई नहीं है। तो और ये कह रहा ना करना, मतलब जाति सूचक टिप्पणी का उपयोग ना करना, तो यह बात बिल्कुल सही है, तभी तो क्लास आदर्श मानी जाएगी। तो ऑप्शन ए हो जाएगा। पारंपरिक बाह्य परीक्षाओं में वर्तमान समय में विद्यालय आधारित मूल्यांकन को सुदृढ़ करने की आवश्यकता क्यों है? पारंपरिक क्या कह रहा है, पारंपरिक बाह्य पारंपरिक बाह्य परीक्षा की तुलना में वर्तमान समय में विद्यालय आधारित मूल्यांकन को सुदृढ़ करने के लिए आवश्यकता क्यों है? तो आइए ऑप्शन पढ़ते हैं। क्योंकि विद्यालय आधारित मूल्यांकन में बच्चों की सभी योग्यताओं का मूल्यांकन होता है। सही बात है भाई। क्योंकि विद्यालय आधारित मूल्यांकन वर्ष के अंत में एक बार होता है, जिससे छात्रों को सुविधा होती है। तो गलत बात है, छात्रों को सुविधा सुविधा कहाँ होती है, जो कठिन होता है। सी, क्योंकि विद्यालय आधारित परीक्षा में अंकों के आधार पर विद्यार्थियों को उत्तीर्ण अथवा अनुत्तीर्ण किया जाता है। तो ये तो कोई बात नहीं। तो ऑप्शन ए देखिए कितना बेस्ट है, क्योंकि विद्यालय आधारित मूल्यांकन में बच्चों की सभी योग्यताओं का मूल्यांकन होता है। बच्चा किस किसमें पार्टिसिपेट कर रहा है, किसमें भाग ले रहा है, ठीक है ना, सब में सबका मूल्यांकन हो जाता है उसके बच्चे का। आप अपनी कक्षा के छात्रों में परिपक्वता का अवलोकन करते हैं। आप अपनी कक्षा में के छात्रों में परिपक्वता का अवलोकन करते हैं। आप पाते हैं कुछ छात्र उम्र में पहले ही परिपक्व प्राप्त कर चुके हैं, जबकि कुछ छात्र परिपक्वता प्राप्त करने की उम्र में हैं तो हैं, लेकिन उन्हें परिपक्वता नहीं है। इसका कारण हो सकता है, इसका क्या हो सकता है? कक्षा में बैठने का क्रम, व्यक्तिगत विभिन्नता, विद्यालय में आने व जाने के विभिन्न साधन, इनमें से कोई नहीं। क्या कह, तो व्यक्ति विभिन्नता हो सकता है किसी की भाई परिपक्वता कोई जल्दी लाता है, कोई पहले लाता है, क्यों? सबकी व्यक्ति विभिन्नता अलग अलग है, सबकी कैपेसिटी अलग है ना, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। कक्षा में आज पीडीएफ काफ़ी मज़ेदार नहीं बनी है, इसके लिए सॉरी। देखिए आप लोग, आपको क्वेश्चन मिल रहे हैं अच्छे, काफ़ी पेडालॉजी स्पेशल क्वेश्चन है ये, ढूंढ के लाया हूँ। कक्षा में प्रस्तावना प्रश्न पूछना शिक्षण के किस सूत्र पर आधारित है? प्रस्तावना प्रश्न पूछना, भाई प्रस्तावना समझाया, फिर उसके प्रश्न पूछना किसके? ज्ञात से अज्ञात की ओर, ज्ञात से अज्ञात की ओर। पहले उसे समझा दिया ज्ञात, फिर उसके बारे में क्वेश्चन पूछना, मतलब अज्ञात से अज्ञात की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा बुद्धि बुद्धि की परिभाषा नहीं है? बुद्धि की परिभाषा नहीं है। बुद्धि कार्य करने की एक विधि है, बिल्कुल है। बुद्धि ज्ञान अर्जन की विधि है, बिल्कुल है। जीवन के अपेक्षाकृत नवीन परिस्थितियों से अपना सामंजस्य करने की व्यक्ति योग्यता व्यक्ति की योग्यता ही बुद्धि, बिल्कुल सही बात। राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक शक्ति प्राप्त करने के लिए युक्त उक्ति बुद्धि ही है, ऐसा जरूरी थोड़ी है कि जो राजनीतिक हो, आर्थिक हो, सामाजिक हो। तो हमारे ऑप्शन ए बी सी बिल्कुल सही हैं और जो सही नहीं है डी, वही हमारा आंसर है। नहीं पूछा गया था। अनुकरण दूसरे व्यक्ति के बाह्य व्यवहार की नकल है, यह कथन है। अनुकरण दूसरे व्यक्ति के बाह्य व्यवहार की नकल है, यह कथन किसका है? यह कथन है रेवर्न का। किसका? रेवर्न का। रेवर्न ने कथन कहा है अनुकरण दूसरे व्यक्ति के बाह्य व्यवहार की नकल, तो रेवर्न हो जाएंगे हमारे। आप अपनी कक्षा के बच्चों को के बौद्धिक विकास में परिपक्वता लाना चाहते हैं, इसके लिए आप निम्न में से किसका चुनाव करेंगे? बच्चों के समझ आ, समक्ष आने वाली समस्याओं को सुलझाने में उनकी मदद करेंगे। काफ़ी अच्छा आंसर है, है ना। बच्चों के खूब खूब गृह कार्य देंगे, गलत। बच्चों को कक्षा कक्ष में चुपचाप बैठने कहेंगे नहीं, तो ऑप्शन ए हो जाएगा एक सौ तिरपन का ए। बच्चों की समझ भाई, उनको बौद्धिक उनकी समस्याओं को सुलझाने में उनकी मदद करेंगे तो बच्चे का बौद्धिक विकास, सही बात है। आपकी कक्षा का एक छात्र कक्षा में काफ़ी बात करता है, इसके विषय में आप क्या, इसके विषय में पता करते तो आप पाते हैं कि आप क्या पाते हैं? अगर कोई बच्चा क्लास में काफ़ी बातें कर रहा है तो उसका मतलब क्या है? शिक्षकों की यह मांग है कि बच्चे खूब बातें करें, ऐसी कोई बात नहीं है, गलत है। उस बच्चे को उसका घर घर पसंद नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है। उस बच्चे के विचारों को विद्यालय में मान्यता मिल रही है। जो बच्चा स्कूल में बात कर रहा है, इसका मतलब है उसकी बात टीचर सुनना है, तो उसके अंदर से एक कॉन्फिडेंट लेवल आएगा, तभी वो बात करना शुरू कर देगा। तो ना ऑप्शन डी हमारा हो जाएगा, मतलब उसके विचारों को मान्यता मिल रही है।
प्राकृतिक पर्यावरण का प्रभाव अधिगम की दशा प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करती है से तात्पर्य है। प्रकृति, प्राकृतिक पर्यावरण का प्रभाव अधिगम की दशा को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करता है से तात्पर्य क्या है? जलवायु तथा वायुमंडलीय दशाओं का योग बालक की बौद्धिक निष्पत्ति तथा सृजनशीलता पर गहरा प्रभाव डालते हैं। अधिगम, अधिक ताप आर्द्रता बालकों को मानसिक क्षमता के विकास का घोतक है। जलवायु तथा वायुमंडलीय दशाओं के योग का प्रभाव बालकों के मानसिक क्षमता को प्रभावित नहीं करता है। उपरोक्त में से कोई नहीं, उपरोक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन क्या था एक बार फिर से रीड करते हैं। प्राकृतिक पर्यावरण का प्रभाव अधिगम की दशा को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करता है, इसका मतलब क्या है? जलवायु तथा वायुमंडलीय दशाओं का योग बालक की बौद्धिक निष्पत्ति सृजनशीलता पर गहरा प्रभाव डालता है, ऑप्शन ए। तो ये हमारे कुछ क्वेश्चन थे आज का, आज क्वेश्चन कम बन पाए हैं, थोड़ा हमारे इधर लाइट की थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, इसलिए आप लोग इसको देखिए। करीब बाईस तेईस क्वेश्चन हैं और थोड़ा पीडीएफ भी आज अच्छी नहीं बन पाई, तो लेकिन क्वेश्चन काफ़ी अच्छे हैं जो आपकी पेडालॉजी स्पेशल हैं, तो आप लोग देखिए इनको और अपना एक तरीके से मॉक टेस्ट है, अपना स्कोर जांचिए। धन्यवाद और आप लोग सपोर्ट बनाए रखिए हमारे चैनल को। Thank you, जय हिंद।